जोतिश शास्त्र के नुसार मानव जीवन में आने वाले सुख और दुख का सीधा संभंध ग्रहों और नक्षत्रों से होता है जो नरंतर अपना इस्थान बदलते रहते हैं जिनका प्रभाब मानव जीवन पर प्रत्यक्ष रूप से देखा जा सकता है आपको बता दें ये तो आप जानते ही हैं कि महादेव को हिंदू धर्म में काफी जादा शुख रूप से पूजा जाता है इनकी लीला भी अप्रमपार होती है आज यानि की सौमवार की रात जो तिशी रूप से देखा जाये तो काफी जादा शुख रहने वाली है अब ये संयोग पूरे सौ साल के बाद बना है जिसमें तीन राशियों के जातकों की जिन्दगी पूरी तरह से बदल जाएगी अब इन जातकों पर ना केवल मता लक्षिमी की करपा बरसेगी बलकि इनके मान सम्मान में भी बावा भूले नात बहुत जादा इनको बैभव और आविश्विनियव सांयोग बना है अब इस राशिय के जातकों की भी लोटरी लगने वाली है और किसी भी बात के इनके जीवन में कोई कमी नहीं रहेगी वहीं काफी जादा महिनत का वीफल इनको बहुत जल्द मिलेगा नए मकान के भी योग बन रहे हैं वहीं सरमद्धी के आने की रास्ते म बोले नाथ के साथ साथ मालक्षमी का भी पूरा साथ जरूर मिलेगा इनको अच्छी नौकरी मिलने के भी संकेत नजरा रही हैं धन्स रमध्धी परेशानी भी इनकी हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी वरश राशी आपको बता दें आज रात से वरश राशी का कल्याण हमेशा हमेशा के लिए हो जाएगा इस महासंयोग से वरशों से चली आ रही परेशानी एक जटके में खत्म हो जाएगी साथी धन्से संबंदित कोई भी परेशानी इनकी जिन्दिगी में अब नहीं रहेगी कोई भी काम इत्मिनान से करें लाभ जरूर होगा नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल से आकाश की रिपोर्ट